हाय फ्रेंड, सौम्या किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कच्ची केरी की फ्रूटी बनाना। फ्रूटी कैसे बनाते हैं ये तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। ये देखिए, हमने घर पर फ्रूटी बनाई है और ये बहुत ही शानदार बनी है। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। हम बच्चों को घर की फ्रूटी बनाकर दें तो बहुत ही अच्छा होगा। बाहर की केमिकल वाली फ्रूटी से तो अच्छा है ना हम घर पर फ्रूटी बनाएं। और इसे बनाना बहुत आसान भी है। हमारे चैनल में मोर का वेट मार्क दिया रहता है, आप इसे सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और बेल आइकन तो ज़रूर दबाएं। फ्रूटी बनाने के लिए हमने एक पाव कच्ची केरी ले ली है। 250 ग्राम केरी है ये। केरी आप खट्टी वाली लें, ये कच्ची केरी ली है हमने। इसको सबसे पहले पानी डाल के हम धो लेते हैं। धोने के बाद हम इसे उबलने रखेंगे। ये कुकर में मैंने पानी डाल दिया है पहले ही, इसी में केरी डाल देते हैं हम। ये धुल चुकी है हमारी केरी। अब हम केरी को डाल देते हैं कुकर में। कुकर में केरी डाल देते हैं सारी। कुकर में पानी इतना डालें कि केरी अच्छी तरीके से डूब जाए। ढक्कन लगा के रख देते हैं कुकर को हम गैस पर। दो तीन सीटी ले लेंगे कुकर की। और जब कुकर ठंडा हो जाता है उसके बाद चेक कर लें आप एक घंटे बाद। ये कुकर हमारा ठंडा हो गया है, चेक कर लेते हैं। एक बड़े बर्तन में हम केरी निकाल लेते हैं। ये बहुत अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है कुकर हमारा। और थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं, बाकी का पानी इसी में रहने देते हैं। ये हम बाद में यूज करेंगे। और केरी को छील लेते हैं, इसकी गुठलियाँ अलग कर लेंगे और पूरे छिलके भी अलग कर लेंगे। इसका पूरा गाढ़ा गाढ़ा जो पल्प है वो निकाल लेंगे। ये देखिए मैं निकाल रही हूँ। इसको हाथ से ही मिसे तभी अच्छे से मिसाता है। और इसकी छिलके और गुठलियाँ हम दोनों को अलग कर देंगे। ये देखिए मैं निकाल रही हूँ। इस तरीके से आप साफ़ कर लें, छिलके अलग कर दें और गुठलियाँ भी। अब इसको हम छान लेते हैं। छानने में इसमें जो भी रह गई होंगे छिलके और गुठलियाँ वो सब अलग हो जाएंगी। और इसका जो गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट निकलता है इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये देखिए पहले इसको अच्छे से छान लेते हैं। ये देखिए मैं टेबल स्पून से अच्छे तरीके से दबा दबा के इसका पूरा पल्प छान ले रही हूँ। और बाकी ये जो बचा पल्प है हम इसको मिक्सी के जार में पीस लेंगे। खाली कर लेते हैं, निकाल लेते हैं और अब इसका ढक्कन लगा के हम पीस लेते हैं। ये देखिए ये मिक्सी में हमने चला लिया है और अच्छा खासा ये बारीक पिस चुका है। ये पल्प को भी हम इसी में मिला लेंगे।
ये पूरा इसी में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये गाढ़ा गाढ़ा जो पेस्ट हमने पीसा है, इसको मिक्स करके निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये पूरा मैं पोंछ ले रही हूँ, अच्छी तरीके से निकाल ले रही हूँ। और ये हमारा पेस्ट भी गाढ़ा हो गया है बढ़िया। ये देखिए, ये पोंछ के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, बढ़िया तैयार हो गया है ना। इसे हम बड़े बर्तन में कुड़ेल लेते हैं, अच्छी तरीके से मिक्स करते बनेगा। ये पल्व अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब इसमें हम शक्कर मिक्स करेंगे। शक्कर ले लेते हैं। ये वन कप हम शक्कर ले रहे हैं। शक्कर को मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। इसको पीस लेंगे हम, अच्छी बारीक महीन पीसना है हमें। ये ढक्कन लगा के पीस ले रहे हैं मिक्सी के जार में। ये शक्कर हमने पीस ली है, चेक कर लेते हैं। अच्छी महीन बारीक शक्कर पिसी है हमारी, इसको हम डाल देते हैं। ये हम घोल में डाल दे रहे हैं। ये केरी का घोल तैयार किया है ना हमने, इसमें पूरी शक्कर को खाली कर ले रहे हैं, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। ये मिला लेते हैं पिसी हुई शक्कर इसमें। आप पिसी हुई शक्कर मिलाएंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाती है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। पिसी हुई शक्कर अच्छी तरीके से जल्दी मिक्स हो जाती है। ये मिक्स कर रही हूँ मैं, अच्छी तरीके से घोल लेते हैं हम इसको। ये देखिए, बढ़िया हमारी शक्कर घुल चुकी है। और ज़्यादा ही है तो आप एक बार और छन्नी से छान लें, या हल्के से दाने रह जाते हैं तो ये छानने पे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगी। ये देखिए, बढ़िया छान ली है हमने और हल्का सा जो कुछ गूदा रह भी गया है इसका पल्व, तो ये ऊपर रह जाएगा, क्योंकि फ्रूटी तो बिल्कुल साफ एकदम पतली अच्छी रहती है, उसमें गाढ़ा पेस्ट कुछ भी नहीं रहना चाहिए। ये हमने अच्छी तरीके से छान ली है। ये हमारा घोल बढ़िया तैयार हो गया है। अब जो हमने कच्ची केरी का घोल तैयार किया है वो एक कटोरी में डाल दे रहे हैं। एक दो चम्मच हम डाल दे रहे हैं। और ये जो कटोरी में घोल लिया है इसमें हम कलर मिलाएंगे। ये कलर ले लिया है मैंने, ये खाने वाला कलर आता है, ये नींबू पीला कलर लिया है, इसको हम इसमें डाल देते हैं। ये थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये आप देखिए मैं कितनी क्वांटिटी में ले रही हूँ, उतना ही लेना है। ज़्यादा कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा और आपको जितना पसंद हो उस हिसाब से भी डाल सकते हैं आप। ये मैंने नींबू पीला कलर लिया है, ये खाने का कलर आता है अलग ही। इसको घोल लेते हैं टेबल स्पून से। अब हम ये अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए बढ़िया हमारा घोल तैयार हो गया है। अब इसमें मिक्स कर लेते हैं हम। ये कच्ची केरी का जो हमने घोल तैयार किया है इसमें पूरा मिला ले रहे हैं।
अच्छे तरीके से मिला लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए बढ़िया कलर आ रहा है ना इसका। अब जो कुकर में हमने पानी छोड़ा था वो इसमें मिला लेते हैं। फ्रूटी थोड़ी पतली होती है ना तो और टेस्ट अच्छा लगता है इसका। ये हम पानी मिला ले रहे हैं, बढ़िया पतली फ्रूटी हमारी तैयार हो गई है। ये देखिए, और थोड़ी खटास भी है इसमें, इसलिए हमने ये पानी अलग नहीं किया, इसको इसमें मिला लिया है। अब ये फ्रूटी हमारी तैयार हो गई है। एक एयर टाइट डिब्बे में हम इसको भर के रख देंगे। ये देखिए, ये हमने भर दी है और अब इसका ढक्कन लगा के हम फ्रिज में रख देंगे। और जब कभी भी आपको फ्रूटी तैयार करना हो, फ्रिज में से निकालें और ग्लास में डाल लें। ये मैं क्वांटिटी कितनी लेना है आपको बता रही हूँ। ये देखिए, हमने दो दो चम्मच डाल लिया है। अब इसमें पानी मिला लेंगे। इसमें पानी भी उतना ही मिल जाएगा मिल जाएगा। करीब दो चम्मच करीब इसमें पानी और मिला लें। बढ़िया तैयार हो गई है हमारी फ्रूटी। अब इसमें आइस डालें और सर्व करें। बन गई है ना बढ़िया फ्रूटी। ये देखिए, दिख रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी। आप बनाएं, पिए और अपने अनुभव हमारे साथ प्लीज़ शेयर करें। है ना तैयार बिना केमिकल की बढ़िया फ्रूटी।